यादों का कारवा, विविध भारती की विग्यापन प्रसारण सेवा की रजत जयन्ती पर विविश भारती सेवा के निर्माता लौकेंद्र शर्मा द्वारा निर्मित और संकलित कार्यक्रम जिसमें कोमेंटरी श्री अमीन सायानी साहब की है. लिया गया है विग्यापन प्रसारण सेवा महराश्ट्रा और मुंबई के प्रायोजित कार्यक्रमों का, जिसमें छूट गए है बालगोविंद श्रीवास्तफ जी और श्रीमती कमाल बारोट जी जिनका एक कार्यक्रम फिल्मी महेफील का एक एपिसोड मुझे प्राप्त पाया श्री राजिल सायानी जी ने जिनको धन्यवाद के साथ इसमें जोड़ दिया है उनकी याद कायम करने है तू बच्चे जवान और भूहे किशोर और जज़ भी किशोरदाही बने थे मशूर कैरेक्टर एक्टर सीनियर तिवारी की नकल करके काइंडली एक्स्प्लेंट बास थमजब नहीं आई साथ सा बता मी लॉड मैंने जब जब गाना चाहा तो मेरे बड़े भाई अशो कुमार ने कहा अरे जा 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 अच्चों का खेल नहीं हम याने अशो कुमार पुर्फ तेरे बड़े भाई ने तुझे डिस्करेज किया और अच्छा गाऊंगा और यही ठांकर मैंने फिल्मी स्टूडियो के चकर लगाने शुरू कर दिये फिर क्या हुआ पे तिर क्या चकर लगाते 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 मैं म्श्वर म्यूजिक डिरेकटर ह 175 परकाजी से मिल गया श्खेम्चंद परकाश अच्छा उन्होंने तेर कौन करे कौन करे ओडर ओडर उस प्रोग्राम में किशोरदा ने मुझे बोलने का मौका कमी दिया था वैसे मैं ही था उस कारिक्रम का कॉमपेर भी और प्रोडियूसर भी मैं यनि आपका दोस्त अमीन सायानी अच्छा बैनों भायू विवत भारती के प्रावजित कारिक्रमो से अनिक मशूर ब्रोड्कास्टरों और रेडियू प्रोडूसरों के नाम जोड़े हुए रहे हैं विनोद शर्मा वही जिस दन सेरेडॉन के साथ ही से 3 मई 1970 को स्पॉंसर्ट कारिक्रमों का आरंभ हुआ तो उसी प्रोग्राम के फॉरण बार यानि उसी दन 12.45 को शुरू करती थी तो दोस्तों अब मैं विनोद से गुजारिश करूँगा कि वो माइक्रोफोन के पास आएं और पहले कुछ विविद भारती के बारे में कहें आकाश्वानी के विज्यापन विभाग की रजयत जैनती के अफसर पर सब को बढ़ाई डायरेक्टिव कि रेडियो को उसके सही स्थान पर खड़ा करने के लिए सरकार अपनी सरकारी फर्मेलिटीज को रचनात्मक्ता में आले नहीं आने देगी रेडियो क्रियाटिविटी की जगा है शासन अनोशासन कारीक्रमों की बहबूदी उन्नत में साहयक हो सिर्फ जणनियों के पालन में नहीं धन्यवाद अरे धन्यवाद करके भागियेगा नहीं विनोल भाई कोहनोर गीत गुंजार के बारे भी तुछ बताईए जैसा कि गीत गुंजार शब्द से ही वनित होता है कि ये कारीक्रम गीत आरी था लेकिन गीतों पर आधारित इस तरह के बहुत से प्रोगाम पहले औल इंडिया रेडियो कर चुका था फर्क यही था कि एक बार फिर बहुत दिनों बाद गीत आत्मकता लिरिसिज्म को किसी प्रोगाम में उभारा गया और वही उसकी प्रसिद्धी का कारण बना आज चौबिस साल होने को आए जब स्वरसमराट कुनलाल सहगल सारे हंदुस्तान को दर्द और आंसू देकर इस दुनिया एफानी से कूच कर गए थे इस मौके पर मैंने सोचा दिलीब कुमार जो आज एक्टिंग के फन में चोटी पर हैं उस अमरगायक के बारे में कुछ कहें आज साइदो साहब का जिकर आते ही बहुत सी पुरानी यादें यू समझे जैसे खुद बहुत ताज़ा होई उनके सहर अंदाज गीत तो पहले भी सुने थे लेकिन फिल्म के परदे पर उनने देखकर उनकी आवास का जादू कुछ और भी दिल में घर कर गया इस वक्त भी मेरे कानों में वोगीत कुझ रहा है बहन और भाईयो जो रेडियो प्रडूसर्ज ओल इंडिया रेडियो के स्टाफ में शामिन नहीं थे बनके अपने कारक्रम बाहर के स्टूडियोज में तयार करके विग्याफ़कूंतियोर से विविधभार्ती को दिया करते थे और अब भी दे रहे हैं उनमें से अब एक और सहाव आ रहा है माइक्रोफोन के पास ये हैं लोग अपने ब्रोडकास्टर अंसट प्रोग्राम के वेरे में आख को बताएंगे जो बहुत अरसे से चल रहा है ये स्वर लहरियां और ये स्वर पिछले पंद्रह सालों से हजारों सुनने वालों की दिलों में हंसी की फुल जड़ियां जलाते आए हैं और दुखों की वादियों से उन्हें कुछ समय के लिए ही सही दूर ले जाते रहे हैं इस कारिकरम को विग्यापन प्रसार्ण सेवा के सबसे लंबे समय तक चलने वाले कारिकरम का श्रे हासिल है जो अपने आप में एक मिसाल है इस कारिकरम के साथ वे हैं सईदुलहसन, आजे कश्मीरी, मोना अलवी और रमिश्टिवारी और जो इसके जनम के समय तो हमारे साथ थे पर आज उस विराट में समा गए हैं वे हैं सुरगिय, मुजफ़र कादरी, विजय वर्मा और वी सूरी इस कारिक्रम में कई लोगों ने शिर्कत की वे लोग जो आज भी हमें प्रेड़ना देते हैं पर नहीं हो पाते पहले शामिल होते रहे, वे हैं कुसम कपूर, सुधा चोपड़ा, औरमिला चटर जी, मन्जू भाटिया, कुमार इल्लावादी, शेव कुमार सरोज, उमर अली खान, अलीम सिद्दकी, रूपा सांगले, पूजा भाटिया, वगहरा वगहरा हवलदार साब, जी बेंजी, हवलदार साब, बोलो जी, ये ये सामने आदमी खड़ा है न, पूरे एक घंटे से मुझे परिशान कर रहा है, पर जी बेंजी, मैं भी वहाँ खड़ा हूँ, और इस आदमी ने आपकी और देखा तक नहीं, इसी बात की तो परिशानी है, आज आपके मिलाकाते हो रही हैं, विवद्भार्ती में विग्यापन की रजज़त जैनती के मौके पाई, अब मैं आपको मिलवाँगा एक देवी जी से, जिन्होंने अलग-अलग तरहा के बड़े हियनों के कारक्रम प्रोडूस किये, बड़ी मधूर आवाज भी है इनकी लेकिन थोड़ी सी शर्मीली हैंगे, इसलिए आजकल कम सुनाई देती हैं, नाम है इनका कुसम कपूर, तो भई कुसम अगर आपना शर्मीलापन जो है वो छोड़ो और शोताओं को याद दिलाओ कि किन-किन विग्यापकों के कारक्रम तुमने प्रोडूस किये हैं S.Kumars, Union Carbide, MAIDC, RCF, Khaddi Commission, परिवार कल्याण मंत्राले, IFCO, LIC और GIC हमारे मुख्य क्लाइंट्स में से रहे हैं और आज भी हैं सभी भारतिय भाषाओं में प्रोड्रेम सादर किये हैं अपने बारे में हम इतना ही कहना चाहेंगे कि हमारा मुख्य प्रयत्न में यही रहा कि हम ऐसे प्रोड्राम पेश करें जो भारत की समस्तुतिक परंपरा से जुड़े हुए हो और हमारी लोगधारा को भी पोशित करें इस दिशा में हमारे सबसे जादे सफर प्रयत्नों में एवरेडी के हमसफर प्रोड्राम रहे हैं किसे तोता मैना सीबीएस के सरवाधिक लोकप्रीय स्पांसर्ट प्रोड्राम की सूची में करीब सभी भाषाओं में बरसों उपर रहा हमने हमेशा नाटकों, लोकसंगीत और लोकनाटे की विधाओं को ज्यादे महत्वत दिया है अरे मैं न तू? हाँ मैं, मगर मान मेरा कहना तू? तेरा कहना? हाँ, मस्चुना ये दुख भरे बैना अरे मगर क्यों? यों की त्यों? इस गीच के बोल मेरे कलेजे पर गर जाते हैं क्योंकि कुछ ऐसे लोग याद आते हैं ना बुलाते हैं, ना आते हैं और गम से भरे वो दिल बार बार यही टेक दोहराते हैं ये तुझे क्या हुआ है मैना सावन का महीना राखी सुनोने की बाहर और तेरी आँखों से आंसों की थार अगर तुछ से मिली होती कभी शाहिन तो तो तू भी होता ऐसा ही सफर की मंदिल है बारेली सुर्मा मेरा निराला आंखों में जिसने जाला जीवन हुआ उजाला अजी है कोई नदर वाला अजी महने का सुनिये तताहा सुनिये तताहा ज़रा इधर तो देखिये हुदूर आपने मुझ से कुछ कहा आजी जिया मैं सौभीज याप से मुखाब हूँ अजी जनाब सुर्मा तो लेते जाईए सुर्मा? जनाब आप बरे ली मनना यहाए लगते हैं जी हाँ ये तो साच है मुखाब तभी तो तभी तो आपको नहीं मालूम के हापल के पापल संदीले के लड़्डू, लखनव का अतर, डली के सलिम शाय जूती तलकत्य का रजगुला, कश्मीर के सेव, इलाबात के वकील और अमरूद, को लापुर की चपल, मलिहाबात के हम, मुदफर पुर की लीची, बरारस का लगला, नाद और की खुर्चन, जानपुर की मूली, बीकारेर का घागरा, जैपुर की चुंददी, पठने का इका, अ जानपुर के चाकू, फिरोजवाद की चुड़ी, और साथ परेली का सुर्मा, अपय अपय, छुटन दरा गिलाज पानी तो पिलेए, तमसा दिया, यार उमर हो गई, तो हुजूर, दे दू दू दो शिर्शिया, अकली आजिया, आजिया दूर्मा है, आप देशते सुर्म हैं, और जन्दल लॉलेट सारे हिंदोस्तान का रखते हैं, हुजूर, बंदा किस कामिर है, आप जाए, पहे, जरा इसकी खुबियां भी तो बताईए, अजिया तो इसमें शैकड़ों है, कभी फुरसत चाहिएगा तो सुनाऊंगा, इस वक्त तो दरिया को कूजे में बंदेलवी, मसुर माबदेलवी, देखे साहब, कुसुन कपूर अपने प्रोड्यूस किया हुए सिर्फ दो प्रोग्रामों के अंच सुनवा कर चली गई, और बागी गाम मुझ पछोड़ गई, तो बैनों भायों सुनिए, महराष्ट्र राजय लोट्री के लिए प्रोड इंफाल के बेड़े में, और एक छोटा सा हमला किया था, हमले के बाद, मैं अपना हेड़पोर्ट आगे ले जा रहा था, उसक्तु मेरे आरदली के तौर पर काम करते थे, और मनौर सब, मैं जा रहा था, आगे-आगे, और जैसिंग, एक छोटा सा बिस्तर अपने सिर्के पर लेकर मेरे पीछे आ रहा था, पर हम जा रहे से आगे इतने नेसरोफ का एक गोला, मैंने समझा, यह जैसिंग, चल बसे, मैंने पीछे देखा, तो यह जैसिंग, दोनों हाथों से अपना बिस्तर, जिर्क्यों पर रखके, और इधर उधर, तिस्तर बिस्तर भाग रहा मैंने इसको दो गालिया दी और मैंने कहा चो लू अरे वो बिस्तर फेक दे और नीचे लेज जा ने तो दूसरा गोला आ जाएगा मर जाएगा तु तो यह मेरे उपर ही उखड़ पड़े मुझे कहने लाएगे आप कहते बिस्तर फेक दू अगर यह बिस्तर फेकता तो इसके अंदर जा आपके चाची बोचल है वो तूट जाती और फिर तुमको चा कोम देने वाला था नेरा चाचा अजिकम जेनरल इंशोरेंस कोपरेशन द्वारे प्रस्तुत कृष्णाया करमन्मे वाधिकारस्ते मा फले शोकडाचन मा कर्म अपल हे तुल भूर मां ते संगोस वकर मरू तूही सा गए है तूही की नौरा गुंदता है तू किसका सहारा कर्म कर्फल की चिंता मिटा दे एक और रेडियो निर्वादा जन्हों ने विविध भारती के प्रायुजित कारज़रों के बुनियाद मजबूर करने में बड़ी लगनाई लानुर वायू उन्हीं की आवास ने एक समय ऐसा था कि चितरगीत या कहिये के फिल्मी संगीत आकाशवाणी पर बड़ी मुश्किल से कभी कभी सनाई पढ़ता था साधान व्यक्ति के लिए फिल्म संगीत एंटर्टेन्मेंट का साधन रहा है और यही वज़ा थी के रेडियो सिलोन और रेडियो गोवा काफी पॉपलर थे भारत सरकार का ये निरने के आकाशवाणी की एक अलग व्यपार सेवा शुरू की जाए मेरे खाल से एक उचित पादम था जोना क्यावल साधारन व्यक्ति के लिए मनुरंजक साबित हुआ बलकि सरकार के लिए भी आर्थिक उपलब्दी का आधार में सारे देश में लोगों को काम मिला आज मुझे बड़े खुशी होती है ये कहने में के विविद भारती के कमर्शिल प्रोग्रामस में मेरा काफी योग रहा है और अब मैं एक प्रोग्राम जो शुरू के कुछ प्रायोजित कारिक्रमों में से एक है उसकी जड़की पेश कर रहा हूँ बैंक आफ बडोदा के साथ ताही प्रोग्राम अपनी कहानी अपनी जबानी में आज आप सुनेंगे क्रिकेट के विख्यात खिलाडी दिलिप सिंग जी के जीवन के कुछ आइश दाहे है न जै जी हाँ अब आपके दवा पीने का वक्त हो गया है आप दवाले कर आराम करें अब आराम ही आराम है ऐसी बात मुम से निकालेगा भी नहीं अगर आपको कहीं कुछ हुआ तो मैं अरे नहीं नहीं जै तुमने गलत समझ लिया अरे मैं शुरू से ही क्रिकेट का खिलाडी जी हाँ दो बातों का अपसोस इस जिन्दगी में मुझे बड़ा काटता है जै फिर तो मैं तुम्हारी गोद न भर सका और तुम्हारी बीमारी ने इतना लाचार कर दिया कि अपने चाचा रंजी जी सिंग की उचाई का क्रिकेटर न बन सका यह प्रभाशाली प्रोग्राम जिसकी जलक कैदाश गोईल ने पेश की अपनी कहनी अपनी जबानी आपको आज भी जरूर याद होगा बार भायो आज विविद्भात्ती की विग्यापन सेवा की रज़त जैनते पर हम कुछ बड़े ही पुरसर कारक्रमों की यादें ताजा कर रहे हैं इतने सारे प्राविजित कारक्रमों की जलकें मिनी हैं हमको इस कारक्रम के लिए कि दो खास तरह के स्पॉंसर्ड प्रोग्राम्स हम आज शामिन नहीं कर पाएंगे यह हैं फिल्मों के विग्यापन कारक्रम और कसेट कंपनियों के विग्यापन कारक्रम लेकिन ये बहुत जुरूरी है कि आज हम उनके रेडियों तुमेने सबसे पहले बिजय बहल जो खारज आवाज वाले बड़े भावुक इंसान हैं और अनीक फिल्मों की पॉब्लिसिटी रेडियो पर कच चुके हैं मेरी हाद दिख्षब कामनाई All India Radio Commercial Broadcasting Service Central Sales Unit और विविदभार्दी के 25 सुहाने और सुनहरे सालों के सफर में God bless us मैंने अस इसलिए कहा है क्योंकि मैं भी लगबग उतने ही सालों से Commercial Broadcasting Service of All India Radio से जुड़ा हुआ हूँ मेरा सबसे अक्टूबर नॉमबर में वह एक फिल्म थी, इस फिल्म का नाम था कक्यूं और कहां इस स्पॉट के नर्मात थे शिरी बालकविन, शिरी वास्तव और रिकॉर्डिस थे Mr. Zubayri इस स्पॉट की रिकॉर्डिंग हुई थी ब्लाइन इंसिट्यूट के स्टूडियो में 1971-72 में मैंने फिल्मों के रेडियो प्रोग्रेम करने शुरू कर दिये इस अब आपका प्यार और भागवान की क्रेपा का नतीज़ा था आम ग्रेट्फुल तो थे कमेश्यल ब्रोगास्टिंग सर्वेस अफॉल इंदे रेडियो विविद्भार्तियन सेंटल सेर्ज यूनिट में गॉड ब्लेस्यू प्रदीफ शुकला प्रदीफ रेडियो के ही नहीं बलके टीवी के दुनिया के भी मशूर कराकार लेखा कोट नर्मात अनतेशक हैं इनकी आवासे भी आप मेरा खैले बड़ी अच्छी तरह परिश्यत हैं कुछ नया करने के धुन में हम पुराने हो गए बाल चांदी हो गए बच्चे सयाने हो गए और मेरे बच्चों में एक बच्चा है कमर्शियल ब्राडकास्टेंग सर्विस ऑफ विविद भारती जो अपने उम्र के 25 बरस पूरे करके अब जवान हुआ है मतलब यह नहीं के हम बूरे हो चुके हैं बलके मतलब यह है कि आज अपने भरपूर शबाब पर है कमर्शाथ चोगुनी तरक्की करें और हम रहें ना रहें इसका स्वर अनंत काल तक गुंजरित रहें यह थे प्रदीप शुक्ला और अब रेडियो टीवी और स्टेज तीनों माध्यों से बड़ा ही गहरा नाता रखने वारी एक जानी पहचानी बेवी जी सरता से थी सरता की आवाज आप कई फिल्मी और गयर फिल्मी प्रोग्रामें में सुनते ही हैं लेकिन आज पल जो सबसे बड़ा काम ये विविद्धार्ती के लिए कर रही हैं वो है एक कसेट कंपनी के रेडियो प्रोग्राम्स का नर्मान संगीत का संबन सुनने से है ध्वन्य प्रोग्राम्स के संगीत कंपने जिनका नाता के वल संगीत से ही है अपनी नई नई रचनाओं को देश के कोने कोने में बसे श्टोताओं तक पहुँचाने के लिए इस सशक्तमाधियन को अपनाती हैं भजन, गीत, गजल, शास्ट्री संगीत, हिंदुस्तानी फिल्मी संगीत सभी प्रकार के संगीत की नित नई रचनाओं के साथ रसिकों का पहला परिचे अक्सर विविभ भारती की विग्यापन सेवा के द्वारा ही होता है और ये रिष्टा बढ़ता ही गया है इस सेवा की रजत चैनती के अफसर पर हमारी यही शुब कामना है कि ये सेवा हम सब का जीवन, हर पन और सुरी लब शुरुत अमिक्रू द्विभ भारती के विग्यापन प्रसारन सेवा के पच्चेस वर्ष पूरे होने पर अमीन सायाही द्वारा प्रसुत ये विशेश करिक्रम यादों का कारवा हम सुन रहे थे इस करिक्रम का शेश भाग हम सुनेंगे अगर शलिवार स्वर्ण स्मितिकी अगली कड़ी में दो पहर खीक धाई बटे अब दीजी कांचन प्रकाश संधीत को आध्या नमस्कार आप सुन रहे हैं विविद भारती विविद भारती की स्वान जयनती पर एक सालाना जलसा हर हफ्थे दीते हुए लभों को फिर धूम लाने का नायाब नौका विशेश कारिकम स्वान स्मिर्थी रोज स्वाप ओने आठ बजे प्रिवेनी खूंते ही बजेश तक्र बिवद देपना ले मेंग Couple इन आप सालान ड़ी प्रिवे और सी अ señor झाल रिर्वे फिर हैं पो давने विवद का हूंते ही झाल, एक से बजेश और सालान जलसा ऊञे हैं ऍ sih झाल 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 वहाँ पहुच्टे ही उस दफ्टर के आफिसर से बोला हमें तुम्हें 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 ये हम नहीं जानते और्डर और्डर वकीज साब ये क्या मज़ाख है क्या मतलब मैलोर हम यहां एसकुमार्स का फिल्मिन मुकदमा पेश कर रहे हैं यह अकबर वीबल की कहनिया लेकिन जब ये प्रोडाम आज से कई साल पहले चला करता था तब जच का रोल अदा किया करते थे रेडियो की दुन हमें एसकुमार्स के फिल्मिन मुकदमे में एक मोड ऐसा भी आया जिब मुकदमे का प्रोग्राम रिकॉर्ड करने के लिए फिल्म स्टारों के पास पूरा समय निकारना मुश्किल हो चला था और हमने मुकदमे को बदल कर उसे मुलाका की शक्र देदी थी तो उसी का एकान शार को सुनवाता हूँ जिसमें बोले थे शत्रगन सिनहा अमीन भाई बड़ी देर की महरबा आते आते हैं ओव वक्त वो जमाना कुछ और था जब मैं बोला करता था इन दिनों मैं सुनता हूँ कि मैं कम बोलता हूँ लोग ज़्यादा बोलते हैं इस पर वो बात याद आगी जब मैं पाकिस्तान गया था अमीन भाई तो किसी ने अपनी हालत बया की थी मुझसे और वो हालत मुझसे बिलकु मिलते जुलती है उसने कहा कि शदोगन साहब जैसे आपकी आवाज की बड़ी तारीफ होती है उसे तरह मैं भी अपनी आवाज के लिए बहुत मशूर रहा हूँ तो मेरी प्यानती जो मेरी शादी नहीं हुई थी तो मेरी आवाज से इसकदर प्रभावी तोई थी कि मैं बोलता था, वो सुनती थी, मैं बोलता था, वो सुनती थी फिर हम दोनों के दोस्ती हुई, दोस्ती हुई, वो बोलती थी, मैं सुनता था फिर हम दोनों के शादी हो गए शादी के वक्त पंडित बोल रहा था, काजी बोल रहा था और हम दोनों सुन रहे थे मेरे गुरुभी थे और शिक्षक थी रेडियो के दुनिया के बड़े ही उत्तम ब्रोड्कास्टर और मेरे बड़े भाई श्री हमीट सायानी हमी भाई सिर्फ अंग्रेजी ही में बोला करते थे और विविद भार्टी पर उनका जो सबस्यूर टारिक्रम रहा उत्हा कैट्बरीज वादू यानी हिंदुस्तान कुफू प्रोड़क्स लिमिटेज का प्रोग्राम बोन बीता क्विस कॉंट्ट्ट्ट्ट्ट्ट् स्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट् साथ का तेहांत हो गया और फिर आज साल तक मुझे उनका वो प्रोग्राम सवालना पड़ा था फिर कुछ साल बॉन वीटर कुछ कॉंटेस्ट बन रहा और पिछले वर्ष ये बड़ी साल भर के लिए दोबारा भी शुरू किया गया था दोस्तों अब उजी याद आ रही है मोदी धागों और फैब्रिक्स की मोदी संगीत कहा लिए जिसकी प्रोडूसर हुआ करती थी मेरी बीबी रमा एक धरत उस कारक्रम कि भी हो जाए बेगम मैं कहता हूँ तुम सच पुछ बेगम हो जी चाहता है कि बस बस तुम्हें अच्छा अब यह बुड़े चोज ले छोड़ा और बेंगन बेचो आरे तो बेंगन बेचने में तो तुम्हें भी मेरा साथ देना होगा अब भाराल मैं स्पॉर्ट तयार करता हूँ लगढमल चंडीदास आप के लिए लाए हैं एक नई डिश भरवा बैंगन ताजू किश्विष बदाम, आलू, कचालू, रतालू, शफ्तालू भरे भरवा बैंगन जो एक बार खाए, वो रोज रोज खाने को तडपे भरवा बैंगन जो ना खाए, वो बार बार पच्छ सब्सक्राइब दोस्तों एक कारकर मेरा बूठी है जो आप आज कल सुनते हैं सिवाका गीत्वाना के नाम से मगर रेडियो की दुनिया की वो मशूर हिट परेड जब पहली बार विविद्भारती पर शुरू गूई तो उसका नाम हुआ करता था सिवाका संगीत्वाना विविद्भारती पर अनेग स्टेश्णों पर एक साथ नेटवर्क ब्रोडकास्ट के रूप में शुरू होने वाला वो पहला प्राइजित कारकर था और अब वो फिर एक बार अपने पुराने नाम से जाना जाता है यानि सिवाका गीत्माना जिसके स्पॉंसर्ज हैं सिवाका टूथपेस्ट और टूथब्रश बनाने वादे हिंदुस्तान सीवा गाईगी लिमिटड़ बैसे आजकल और भी तो कई बड़े ही अच्छे और बड़े ही लोकुप्री प्रोग्राम शुरू हो चुके हैं और राश्ट्रिय नेटवर्क पर जोरो में चल रहे हैं जैसे क्लोज अप संगीत मुकाबला हिंदुस्तान वीवर की ओर से बबूल फिल्म बहार बलसारा हाईजीन प्रोड़क्स लिमिटड़ की ओर से कल आज और कल तेवेकॉल गीत संगम जिसके प्रावजेक हैं पिलिदाइट इंडस्ट्री इस लिमिटड़ और विडियो कॉन फिल्म धारा विडियो कॉन इंटरनेशनल लिमिटड़ की ओर से दो कारिकम मिनिस्ट्री ओफ इंफरमेशन और ब्रोड़कास्टिंग की ओर से ही आए हुए हैं नाम हैं इनके आओ हाथ बगाएं और नया सवेरा और लक्त सितारों की सरगम फिल्म सितारों जड़ा प्रोग्राम जिसके प्लाइट हैं हिंडुस्तान लिवर लिमिटड़ और दोस्तो राष्ट्य निगमों से भी विविर भारती का नाता आजकल दुबारा बेहत सफल हो रहा है जीवन बीवा निगम जिर्नल इंशोरन्स कौर्ट्रेशन वगारे के कारिकरम आप कही स्टेशनों से सुन ही रहे हैं अच्छा साब अब मेरा कैल है मैंने काफी लंबी इमिंग्स खेल ली भाई अब हमारे प्राविजित कारिकरमों की बहरों में बैटिंग के लिए आगे बड़ रहे हैं हरीश धीमानी है ऑव वही हरीश बहुत देश से इंतजारत है तुम्हेरा अपने देश के सबसे सशक्त माध्धम रेडियो का एक अधना सावी हिस्सा होना मैं अपना सोगागे समझता हूँ खास कर इस ही ये के बचपन और किशोरा वस्था में जब सुबह, दोपहर, शाम, रात, रेडियो और खास कर विविद भार के सुनता था तब कहां सोचा भी था कि कभी मुझले भी इसमें जोगदान देने का अफसर मिलेगा और शायद जितना मुंतजर रेडियो की गतविदिनों में शामिल होने का मैं था उतना ही इंतजार इस देश के व्यापारिक प्रायोजिकों को था ये बात सीकार की जा सकती है कि भारत में रेडियो का व्यापारी करन कमर्शलाजेशन कुछ देर से हुआ लेकिन देर से होते हुए भी गुरुस्त हुआ अब तक आकाशवाणी के अधकारी और व्यापसाइक प्राटकास्टर प्रशासनिक टेबल की दो विकरीत दिशाओं से एक दूसरे से मिल रहे थे कुछ खीचा तानी सा माहौल जरूर था लेकिन लगता है अब कुछ बात और है अब लगता है ये दोनों साथ मिलकर पड़म बढ़ा रहे हैं हालांके इस राजनीतिक बदलाव से पहले भी मुझे कुछ ऐसे कारिकम करने की इजाज़त दी गई थी जिनकी मैंने आशा नगी थी इनमें से सबसे महत्वपूर था माहराश सरकार के बिक्री कर विभाग द्वारा प्रावजित कारिकम सेल्स टैक्स कुंसाल्टंट रेडियो पर मुझल सल सारे तीन सालों तक उड्वित कर अपर सलाभ दी जाती रही और बही केवल समय पर टैक्स बहरने की सला नहीं बाकायदा कर बचाने के उपाई भी बताय जाते रहे मुझे याद है मैं उनी सो इक्यासी बैसी ने प्रावजित कारिक्रम कला और कलाकार के अंपरगत लता मंगेश करके छे इंटर्व्यू रेकॉर्ड कर रहा था इने से एक प्रोग्राम मिक्सिंग के दोरान अवधि से 15 सेकंड बल गया और किसी सूरत कारिक्रम में से कुछ भी काटते नहीं बन रहा था आखिर मैंने वो टेप जैसे की तैसे आकाशवाणी पर भीज़ दी और वहां से एकाद दन दनाते फोन आने का और बाद में अड़्वटाइजिंग एजनसी और प्रावजित के शिकायत वहे फोन आने का इंतजार करने लगा आकाशवाणी के प्रावजित कारेकम विभाद से टरेफोन जरूर आया और कहा कि आपके कारेकम का डुरेशन जादा है लेकिन बार बार सुनने के बाद हमें भी कहीं कुछ काटने के लिए जगे नहीं मिली इसलिए कारेकम पसारिट किया जा रहा है वैसे ही भविश में थोड़ा ज़्यादा ख्याल कीजगा उन्हें शुक्रिया का ख़त लिखते हुए मुझे मैसूस हुआ कि हमारा रेडियो तंत्र मशीन नहीं है वहां कला की सुझबूज वाले लोग भी बैठे हैं लता जी अगर आपको फिर से जिने का मौका दिया जाए चुनने का मौका दिया जाए तो क्या आप फिर से वही जीवन बिताना तहीं जी बिता चुकी है और रल्जी मत भूए कि जहां उसमें स्वरनिंकाल है वहां घोर संधल पी रहा है इन हम हजेशी मैं ठीकी लता मंदिश्टर बनके जीमा पसंने जाएं जीए साधारन अगर वक्षी बनके में रहा तो प्रकमें तुम्ही जादा आपशाएं आप चौहं से? जी, बिल्कुन क्या हूं, मैं यह सूचा हूं कि जवाब जानती हैं कि एक साधारन देश्टिकी कितनी गोर समस्चाएं होते हैं, किया आप उन समस्चाएं से गुजरना सहे हैंगी। आप लिए को जानती हैं, वर सिर्फ वही समस्चाएं कि इस की हैं, कि खी सिर्फ ग़िजरना कि जानती हैं कि लंड कहानी जैते तरूपी बात तुम रात तुम्हानी तुम्हानी की तुम्हानी उम्हीद करता हूँ के कमर्शल ब्राड कास्टिंग की स्वन जैनती के अफर पर भी कुछ कहने के लिए मैं रेडियो के छेत्र में कारेरत होंगा हाँ उस समय मेरी आवाज शायद कुछ थर्थराती जरूर होगी नमस्काफ बन और भायो और इंडिया रेडियो के बाहर रहकर यादगार प्रावजित कारकरम प्रसुद करने वाजे रेडियो नर्माताओं की बरादरी में एक शाव ऐसे भी थे जो अब इस दुन्या में नहीं रहे शील कुमार उनके चले जाने के बाद उनके दो बेटों स्वदेश और वीरेश ने उनका काम समाला है मैं स्वदेश से गुजारिश करूँगा तो वो अपने स्पिताजी शील कुमार के बारे में कुछ बदाए वो पहले ब्राडकास्टर थे जिन्होंने विग्यापन सर्विस की सबसे पहली अनॉंसमेंट की थी ये औल इंडिया रेडियो का विग्यापन विभाथ है वो अपने प्रोग्राम खुद लिखते थे और बोलते भी थे उनके कुछ प्रोग्राम जो बहुत मशूर हुए उनमें हैं बीके अंताक्ष्री, मानवता के सेवक, सवाल आपके जवाब, सितारों के वगएरा वगएरा आज वो नहीं है अगर वो होते, तो हमारे साथ वो भी इस विग्यापन सेवा की रजद्येंती पर यही कहते मुबारक हो, मुबारक हो और अब शील के कुछ प्रोग्रामों की धलकें मिलजूल कर पेश करेंगे खुद स्वदेश टढ़ा और साथ में पदीव शुपला और हम ब्रोडकास्टरों के भीश में पिताना विनूच शर्मा उस समाए के तरह तरह के फार्मेटों में से एक फार्मेट था जिसका शेश्टत था मानवता के सेवक उन महान समाज सेवकों की कथा थी इसमें जिनोंने मानवता की सेवा के लिए अपना जीवन आर्पित कर दिया था और इसके प्रसुत करता थे आई डी पिल मेरी, मेरी हमें जिसा ग्यात्त्तों की तलाश थी वो मिल गया कहा है? वो देखो, वो देखो सूरत के क्रणों की तरह चकमगा रहा है हाँ, हाँ, मैं देख रही हूँ ये, ये तुम्हारी मेहनत का फल है नहीं मेरी, ये तुम्हारी साधना का पुरसकार है अच्छा, इसका नाम क्या रखोगे? नाम? रेडियम कैसा रहेगा? अहाँ, रेडियम जूरेणियम से तस लाग को ना प्रभावशा लेए, रेडियम रेडियम बहुत से असंभव प्रयोगों को सफल बना सकेगा पियर रेडियम कैस के कौणों को भी तो सकेगा रेडियम का संपर्ख पाकर गैस विद्यूत वाहिनी बन जाएगी मेंगी रेडियम की साहता सी कैंसर किरोगी नई सिंदेगी पा सकेंगे फेरिक्स बॉनी बेबी टाइम में बूजा करती थी बच्चों की किलकारियां और उनके स्वास से संबंदित बाते रेडियक गलैख्यू चिल वाज Commissioner प्शूच्या रख झाल як झाल संधाने का झाल झाल. कि इंवम कर राष। एंप आरी जाज एंप में आरी छोरी आरी पुर से रजन गाए आरी जारी कि पिर जारी हो जारी कि प्राइब राष बाद राव जा था अजन इंपांद पुर फ खूरत बावड दियुति था जब जारी हो एचिज इंपा शौर्ट एंज पिर ब Bentay अप् यादों का सारवा विविद्भार्टी की विग्द्यापन प्रसारें सेवा के रजित जेंती वर्ष्ट के आउसर पर प्रस्तुत करिक्रम हम सेंद रहे थे लेखत वाचत और प्रस्तुत कर्था अमीनी साय हमें शुतमित्रु इसके साथ ही आज दीजिये सांचन प्रकाश संचित को आज जया फिर विलेंगे अगली शनिवार्ट दोपहर्टी धाई पते नमस्कार सुहन स्मृत्यूं का ये तर्षिरा आज यहीं तक अगले सब्ता दिवित्भार्टी की पचास साला याथ्था में से फिर ढूंडेंगे किसी छूट गये पगाव को तो अगले शनिवार्ट दोपहर्ट धाई बजे से फिर सुनिये स्वान्स बेरती हम विवित्भार्टी से गो लही हैं इस समय दिन के दो पच्टर तीस मिनिट वे हैं शौट रेट 10,323 क्लो हर्ट पर हम आपना स्वार्ट करते हैं आप सुन रहे हैं विवित्भार्टी विवित्भार्टी की स्वान जयन्ती पर एक सालाना जलसा हर हफ्थे बीते हुए लमों को फिर धूमलानी का नायाद मौका बुट प्र एम स्वान जयन्ती जह हैं विषे इष करिकव स्वानस मौकर्डी शुरोथा मित्रो नमस्कार, स्वर्ण सुरुथी की पिछली दो पड़ियों से हम बात कर रहे हैं विधित भारती की विध्यापन प्रसारण सेवा की, पहली नमंबर बर्ष उननी सो सर्शित में विध्यापन विधित भारती से आरंधोर और उसकी धाई वर्ष बाद मतलब 3 म आई 1970 को शुरू थे प्रायोजित करिक्रम, विध्यापन प्रसारण सेवा की रचचेंटी पर बनाया गया विशीष करिक्रम, यादों का कारवां की हम सुन रहते, जिससे वाकई वो गुजरा जमाना यादाया, यादे ताजा हो गया, इस करिक्रम की लोगत वाचत और प्र विध्यापन सर्विस की सबसे पहली अनॉंसमेंट की थी, ये All India Radio का विध्यापन विभात है, वो अपने प्रोग्राम खुद लिखते थे और बोलते भी थे, उनकी कुछ प्रोग्राम जो बहुत मशूर हुए, उनमें हैं बीके अंताश्री, मानवता के सेवक, सवालागते जवाब, सितारों के वगएरा वगएरा, आज वो नहीं है अगर वो होते, तो हमारे साथ वो भी स्विध्यापन सेवा की रजजयनती पर यही कहते, मुबारक हो, मुबारक हो और अब शील के कुछ प्रोग्रामों की धलके मिल्दूल के पेश करेंगे, हो दिस्वदेश दढ़ा और साथ में प्रदीश शपला और हम ब्रोडकास्टरों के भीश में पिताना विनोच शर्मा राग से अनुराग रखता था स्टेंडर्ड मिल्स और सूरत कॉर्टन मिल्स का ये प्रोग्राम राग अनुराग जिसमें विभन राग राग नियों की चर्चा किया करते थे भारत परश के सुविख्यात कलाकार आज हम आपकी मुलाकात मश्यूव शेहनाई बादर पद्म विभूशन उस्ताद दिसमिल्ला खास साथ से करवा रहे हैं राग जौनपूरी की साथ जौनपूरी क्या है अब उसकी आरोही अमरोही में क्या बात है कि इस सुर्पक इतनी देख ठहरना है तो ये वो चीज है कि जो हमारे हाथ भी बंदें मूह भी बंदें हमारा साथ को ऐसा है अब मैं उसको अदा कर रहा हूँ दुनिया जानने वाली जान दी कि हाँ ये मद्धम कैसे लिए कि दिख़त कैसे लिए कि धैवत कैसे लिए कि यह है सवाल आपके जवाब कितारों तो बैंक ओफ इंडिया द्वारा फस्तुद इस कारेकरम में आपके सवालों के जवाब दिया करते थे आपके चहीते फिल्मी सितारे हमार जी पहला सवाल है ये राकेश कुमार का जलन्थर से ये पूछते हैं कि अगर किसी आदनी की दूसरी शादी हो रही हो तो वो अपनी पहली पत्मी को साथ लेकर जाएगा या नहीं क्या सवाल पूचा है देखे वैसे तो लेखे नहीं जाते हैं लेकिन मैं कहती हूँ अगर वो दूसरी शादी कर रहा है तो अपनी बीवी को भी साथ में लेकर जाना चाहिए अगर उसकी पर्मिशन से वो दूसरी शादी कर रहा है तो अपनी दीवी को भी ले जाना चाहिए और उनके बच्चों को भी लेकर जाना चाहिए ताकि कम से कम शादी में भीटते गठा हो जाएगे अच्छी राए दिया बहुत मज़ा आएगा इस्ट्रेला वैट्रीज के निर्मादाउं द्वारा प्रस्तुत का रिचम था वर्ट्रूम रेडियो निस्नस क्राप जिसमें पाश्चात संगीत को रहांता चाहिए अंताक्षवी किस निन जोते गी पर बीके अंताक्षवी की कुछ बात ही अलगी इस प्रोग्राम में संगीत के शेत्र को कई जाने माने कलाकार दिये जैसे कि वाने जैराम, बीती सागर, कवीता कृष्णमूर्टी वगएरा प्रस्तुत करता थे बीके अंटर्प्राइज लेकिन एक शर्त है अपनी एंट्रीज के साथ वो हमें एक रुपए का पोस्टल ओर्डर प्राइम मिनिस्टर्ज रिलीफ पंड के नाम भीजने की किरपा करें अपनी हर एंट्रीज के साथ क्योंकि ये पोस्टल ओर्डर जो होंगे वो हम बाढ़ पीर्टों की मदद के लिए इकठा कर रहे हैं वो प्राइम मिनिस्टर को देंगे अच्छा तो अब हम प्रोग्राम श्रू करते हैं सबसे पहले मेरा ख्याल है पारुक साब मा से गाई ये आप कोई मुस्कुराता हुआ गीत है मान कर पता हरी दर शानको आज मान कर पता हरी दर शानको आज कहा ख़त्म के आपने आज जासे गाना है देखिए आपकी नाम का अप्षर है जोतिका और जासे गाई जारे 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 उड़ जारे पंची बहारों के बेस जारे यहां क्या है मेरी जारे के उजड़ गई बगिया मेरे मन की इस टैलेंट कॉंपेस प्रोग्राम के बारे में एक बात मैं कहना चाहूंगा इस प्रोग्राम का इतना क्रेश था कि जब कानपूर में इस प्रोग्राम को लाइफ किया जा रहा था तब लाथी चार्ज हुआ था दोस्तों याद रहे हैं आपको ये सब मशूर प्रोग्राम इनने से कई स्पांसर्स आज भी विविद भारती की विग्यापन सेवा से जुड़े हुए हैं टीवी और सिनमा और विडियो लाख आकरमन करें रेडियो की बाती कुछ और है रेडियो से ही सुनने वालों की तल पी वो शक्ति जो जीवन को चलना सिखाती है हर पल आगे बढ़ाती है चाय लाओं आपकी लिए या शाय अपना तो चाय से काम चल जागा मुलूगदास शाय तुम पी ले ना लेकिन पहले हमारी सड़क की सजादी को जरा पानी प्लाज़ प्यासी खड़ी है और हाँ सून वो जरा पोरण भी खोलके लग देना का नाम रखा है आपने की रखा सड़क भी सजादी परजाई और सड़क पर ऐसी ठला के चलती पूछो मत परजाई और बंके किते हैं नहाँ आए गया है बावरी पर चाय कड़क ही पी होगे ना कड़क पर जाईजी एक दम कड़क वाह वैसे बैन और वायू यह प्रोग्राम चाय के लिए नहीं था यह था क्लोराइड इंडिया की इगल फ्लास्क्स की और से प्रस्तुत बड़ा हिट कारकरन था वो साहब जिसे खुद लिपका प्रोड्यूस किया करते थे हमारे एक बहुत ही सीनियर और गोनी नर्माता विश्वा मिस्टर आदिल जो आजकल हैदराबाद में है इसलिए रजज़ जहनती मनायने न खुद इंस्पेक्टर इगल के टेप भेज पाए मगर बैनो भाईव वो इंस्पेक्टर इगल खुद जो यहां मौजूद है विनोद शर्मा तो विनोद दो शब्द उसके बारे में ही एक बार मुझा गया किया यह आपकी बेस्ट परफार्मेंस थी आपके करियर की आपके दिखान है जब मैं रेडियो में था डिटेक्टिव प्लेज शायद ही कभी हुए और मैं समझता हूं यही एक कारण था कि एक अच्छा डिटेक्टिव प्लेज आया और वो पूरे हिंदुस्तान पचा गया और बहनौर भायूद विनोद ही की आवाज एक और लोकत्रिय का पीमान निगम और इस शिंखला के इसकारक्रम में विनोद शर्मा भारत की ओर से कुछ बोले थे भारत जो हम सब हैं और भारती का आईना है विविद्ध भारती मैं भारत हूँ हिमालय मेरी सरहदों का सजग प्रहरी और मोक्षदाएनी गंगा मेरी पवित्रता की सौगंध है हजारों वर्षों से मैं अंधेरों और उजालों का साथी रहा हूँ वक्त की अंगिनत करवटें और इतिहास के सैक्रों बदलते दौर मैंने देखे हैं हर दौर में कुछ मेरे दुश्मन और कुछ मेरे चाहने वाले रहे हैं दुश्मनों ने मुझे रौदा गुचला जंजीरों में जकला और मेरे चाहने वालों ने उन जंजीरों को काट एकने की कोशिश में हस्ते हस्ते अपने जीवन होम कर दिये धर्म चादि और प्रदेश की सरहदों से बहुत उंचे उठकर अपने खून से मेरा तिलक किया यह था यादों का कारवा हमारे मतलब आप सभी श्रोताओं के पसंदीदा प्रसारन सेवा विविद्धारती का कारवा चलते चलते उन्चास वर्ष पूरे करके यह कारवा पचास्वे वर्ष में चलते आज यही रुपते हैं अब दीजी कांचन प्रकाश सनिपीच को आत्या फिर अपनी भेंट होगी अगले शनिवार दो पहल ठीक धाई बजे स्वर्ण स्मृति की तरिक्रम में नमस्कार स्वर्ण स्मृतियों का यह सलसिरा आज यहीं तक अगले सब्ता जिवित भारती की पचास साला यात्रा में से फिर ढूंडेंगे किसी छूट गए पगाव को तो अगले शनिवार दो पहल ठाई बजे से फिर सुनेगे स्वर्ण स्मृतियों अगले श्युब दो अगले खोनावजमों इंडर। फिल जमी मैंफल प्रुडम लगण बडा़ च्ट्रभ एंवार्ण स्वर्ण यहार्ण दो प्रुम्त भुड्यों लुड्यों पाम्ज़न फ्द्यों पानामा प्राइवेट लिम्टेट के सोजन से हर अविवार को इसी समय सुनिये फिल्मी मैं फिल पानामा स्टेनलेस ब्लेड पानामा स्टेनलेस ब्लेड से दाड़ी बनाईए आपका चेहरा निखराएगा पानामा स्टेनलेस ब्लेड से दाड़ी साफ, मुलायम और मज़ेदार बनती है और आप सरा दिन तरो ताजा मैसूस करती है आसान और आराम देश शेव के लिए आपकी हर सुबर का साथि आपकी हर सुबह का साथी समझा आप सोच रहे होंगे कि आज मैं आपको कहां कहां ले जाओंगा किस किस से मिलवाओंगा और कौन कौन से नए गीतों से आपका मन भैलाओंगा ठीक है ना तो देर न कीजिए चलिए बाल गोविन स्रिवास्तप के साथ सितारों के हसीन रंगीन और दिल्चस्प दुनिय हर फिल्म टाइटल मुजिक से शुरू होती है लेकिन क्या आप अंदाज लगा सकते हैं कि टाइटल मुजिक बनाने में रिकॉर्ड करने में कितना वक्त लगता है आठ से दस घंटे जब कल्यान जी आनन जी से मैंने पूछा कि टाइटल मुजिक बनाने में कितना खर्च होता है तो उन्होंने कहा बारा से पंदर हजार रुपए जी हाँ ये उस वक्त की बात है जब मैं उनके पास से फिल्म जानवर और इनसान का टाइटल मुजिक उनके टेप से अपने ट टाइटल मुजिक सुन रही है कि अपने टाइटल मुजिक बात है कि अपने टाइटल मुजिक बात है जरा आहिस्ता जरा आहिस्ता वो देखिए संगीत का लक्षमी कान प्यारे लाल दो भाई नहीं है दो साथी है जो मिलकर फिल्मों में संगीत देते हैं कई सिल्व जुबली फिल्मों में म्यूजिक दे चुके हैं मिलन, शागिर्द, खिलोना, आनमिलो सजना और बहुत सारी फिल्मों में देखिए वो कौन आया मनोज कुमार जी हाँ आज जो रिकॉर्डिंग हो रही है वो फिल्म है मनोज कुमार की शोर लेखक, निर्माता और निर्देशक हैं मनोज कुमार और इस फिल्म में उनके साथ काम कर रही है जया भाजुरी गीत के रिकॉर्डिंग शुरू होनी जा रही है क्यों न हम आपको रिकॉर्डिस भनसाली के कमरे में ले चलें वहां से मुकेश और लता मंगेशकर की आवाज आप अच्छी तरह सुन सकते हैं कर दो कर दो पानी रे पानी, पानी रे पानी पानी रे पानी तेरो रन पानी रे पानी तेरा रन कैसा जिसमे भी लादो लगे उस जैसा पानी रे पानी तेरा रंग ऐसा जिसमें भी नादो लगे उस जैसा पानी रे पानी ओ पानी पानी रे पानी इस दुनिया में जीने वाले ऐसे भी हैं जीते रूखी सूखी खाते हैं और ठंडा पानी पीते इस दुनिया में जीने वाले ऐसे भी हैं जीते रूखी सूखी खाते हैं और ठंडा पानी पीते पानी रे पानी तेरा रंग कैसा भूके की भूक और प्यास जैसा पानी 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 रे पानी य cuál गंगा जल तू पावन बादल से तू मिले तो रिम जिम जिम बरसे सावन सावन आया सावन आया सावन आया जिम जिम परसे पाले आग ओढ़ कर आग पहन कर आग बोड़ कर आग बहन कर पिगली जाए जहानी कहीं पर देखा छस्त टपकती जीना हुआ हराव पानी रे पानी तेरा रंग पैसा दुनिया भनाने वाले रब जैसा पानी रे पानी ओ पानी पानी रे पानी अब मिलिए प्रोडूसर डिरेक्टर मोहन कुमार से और सुनिये उनकी कहानी उन्हीं की जबानी मुझे फिल्मी दुनिया में कदम रखे हुए आज 20 साल हो गए है 20 साल? जे हाँ, इस दुनिया में बताले डिरेक्टर आने का मुझे बच्पन ही से शौक था लेकन घर वाले इस लाइन के बहुत ही खिलाफ थे लेहाँ आपने एर्मानों का गला दबा कर मुझे इंडियन एर फोर्स में बतार एर कैड़िट भरती होना पड़ा अच्छा? जे हाँ, चूंके दिल औ दमाग फिलम इंडिस्ट्री में घूम रहे थे इसलिए मैं वहाँ एक अच्छा कैड़िट ना बन सका और बहुत रद्दत के बाद एर फोर्स से चुट्टी पाई और बीस साल पहले फ्रेंट्रियर मेल के थर्ट क्लास का डिब्बे में मैं बंबई के दादर स्टेशन पर उत्रा इस विशाल और अजनभी शहर में मेरा कोई ना था स्वाए भगवान और तकदीर के थोड़ी सी कोशिश करने पर मुझे डिरेक्टर महुन सैगल जी के हाँ असिस्टेंट डिरेक्टर बनने का मौका मिला महुन जी उन दिनों अपनी पहली फिल्म आुलाद शुरू कर नहीं वाले थे अच्छा उस दिन से मैंने पीछे मुझे नहीं देखा अपनी महिनत और महुन जी की काबलियत के जेर मैंने साड़े पाँच साल परवरेश पाई और फिर एक दिन तकदीर रंग लाई और मुझे अपनी पहली फिल्म आस का पंची लिखने और डिरेक्ट करने का मौका मिला पिछले हफ़ते फिल्मी मैं फिल्म में हमने जिन्दगी जिन्दगी का एक नया गीत आपको सुनवाया था इस हफ़ते इस फिल्म का एक स्पेशल ट्रायल हुआ हम भी देखने गए ये फिल्म आप भी बहुत जल देखेंगे तपन सिन्हा इस फिल्म के डिरेक्टर है और इस जिन्दगी जिन्दगी में स्दी बर्मन ने अपने धुन पर एक बहुत ही पुरसोज गीत अपनी ही आवाज में गाया है गीत इतना पसंद आया कि उस गीत की ओरिजनल रिकॉर्डिंग हमने प्रोडूसर नारीमन इरानी और एपी शर्मा के यहां से आपके लिए मंगवाई है सुनिए ये नया गीत पिया तुने क्या किया किया तुने क्या पिया पिया तुने क्या किया रे पिया तुने क्या पिया रे तेरे बिन लागे न जिया रे पिया तुने क्या किया रे नया खाये जूहिच पोले हुले हुले मनवा डोले तुरब या जोर से चले जिया तुने क्या पिया रे अभी आप पानामा प्राइवेट लिम्टेट के सौजन से सुन रहे थे फिल्मी मै फिल् पानामा स्टेनलेस ब्लेड आपकी हर सुबह का साथी पानामा स्टेनलेस ब्लेड से दाड़ी बनाईए आपका चेहरा निखर आएगा पनामा स्टेनलेस ब्लेड से दाड़ी साफ, मुलायम और मज़ेदार बनती है और आप सरा दिन तरो ताजा मैसूज करती है आसान और आराम देशेव के लिए पनामा स्टेनलेस ब्लेड आपकी हर सुबे का साथी पनामा स्टेनलेस ब्लेड याद रखिए अगले इतवार इसी समय आप बाल गुविन स्रिवास्तप के साथ चलेंगे दिल्चस्पियों और रंगीनियों से भरी सितारों के हसीन रंगीन और दिल्चस्प दुनिया में पानामा प्रावेट लिम्टेड के सौजन से हर रविवार को इसी समय सुनिये फिल्मी मैं फिल पानामा स्टेनलेस ब्लेड आपकी हर सुबा का साथी पानामा स्टेनलेस ब्लेड से दाड़ी बनाईए आपका चेहरा निखराएगा पानामा स्टेनलेस ब्लेड से दाड़ी साफ मुलायम और मज़ेदार बनती है और आप सरा दिन तरो ताजा मैसूज करती है आसान और आराम देशेव के लिए आपकी हर सुबे का साथी अच्छा अच्छा, तो आप तयार बैटे हैं अपने रेडियो के करीब फिल्मी चहल पहल में शरीक होने के लिए तो आईए चलिए बाल गुविन स्रीवास्तप के साथ सितारों के हसीन, रंगीन और दिल्चस्प दुनिया में ये फिल्मिस्तान स्टूडियोज है जहां बंगाल के प्रसिद डिरेक्टर तपन सिनहा फिल्म जिन्दगी जिन्दगी के लिए हॉस्पिटल में एक सीन पिक्चराइज कर रहे हैं मरीजों के अलावा सित पर फरीदा जलाल, जलाल आगा, अशोक कुमार, अन्वर हुसैन और इतिखार भी हैं जिन्दगी जिन्दगी में अशोक कुमार पहली बार कमडी रोल कर रही है अरे ज़रा धीरे चल, आस पास हम गरीबों के दिल पड़े हैं तभी तो मैं कहूँ, आज यहां कच्छरा कहा से आ गया देखा राम परसाथ जी, किस बेहायाई के साथ हीरा के लिए दूद लेके जा रही है नालायक हैं सब हमाई आरे इसमाईल, आख पर तो तुम्हारे पट्टी बंदी हुई है फिर यह लौण्डिया तुमको कैसे नज़र आती है तूद चुप रहा कर दाया राम इलक्षन का जमाना है, वरना उन दोनों को गाउं से निकाल देता एक छोटी जात की छोकरी, एक ब्राम्मन के लड़के साथ खुलन खुलना प्यार करें, प्रेम करें, लविया रहें इस गाउं में लवब नहीं चलेगा, दोनों को जमीन में गार दूँगा तुम ठीक कहते हो रामपरशाद, ऐसों के साथ ऐसा ही होना चाहिए अरे सच मुच में यार कल जुग है कल जुग अरे काय का कल जुग, सारा जुग अपने हाथ में है देख लेना घैराम, तीसरी बार यूनियन बोर्ट का प्रेसिडंड बनूँगा और फिर किसी ने गलबर की, तो गर्दन पकड़कर गाउं से बाहर कर दूँगा क्या बात कही है राम परसाद जी, मगर एक बात है, इस लूंडिया को तुम नहीं निका लोगे क्यों नहीं? इसलिए कि गाउन वाले कहते हैं, यानि मैं नहीं कह रहा हूँ, ऐसा मन समझ जाना ये गाउन वाले कहते हैं के उस लूंडिया की मा से तुमारा कुछ गोल मालता हूँ, मेरा नहीं, तेरा था तेरे बाप का था ये-ए-ए-प, मुझे बोलने जो बोलना है, मेरे बाप का नामत लेना क्या करेगा तो मुझे पांजी पर चढ़ा गएगा तू मेरा बचपन का दोस्त है इसलिए मैं चुपो वरना मैं जानता हूँ तू क्या है तू कमीना है तू लुच्चा है तू मुझसे जलता है तू जानता है मेरे पाश शौरत है दोलत है तू से अकल जादा मुझ में फिल्म जब 25 हफते में होती है तो फिल्मों की सिल्वर जुबली बड़ी धूमधाम से मनाई जाती है और उस फिल्म से संबंधित सभी लोगों को ट्रॉफी दी जाती है बंबई की एक शानदार होटल में सुबोध मुकर जी की फिल्म शर्मीली की सिल्वर जुबली बड़ी दूमधाम से मनाई गई जब शर्मीली के सभी डिस्टीबूटर्स, टेकनीशियन्स और एक्टर्स को ट्राफी दी गई और शानदार दिनर भी इस मौके पर आए हुए मेहमानों की दिल्चस्पी के लिए सिंगर उशा आयर की छोटी बहन माया समी ने गीश सुनाया चोपरा झारिक जब शर्मी हमान। ट्राइख ठाक्रीडी घूर्स तर्मी में भी जब शर्मीणकों गेने चाहा थीजिए तर्मीया चोपरी में हम दो आइज भी जब शानदा हैं आरी के सवाय दरीजिए और स्वार्स चाहा रें वहार्च चैजर्टर्स तूर्स और आइजर्स के Let it rain all night long Let my love for you grow strong As long as we're together Who cares about the weather Listen to the pouring rain Listen to it fall And with every drop of rain You know I hear you call Call my name right out loud I can hear above the clouds And I'm here among the puddles You and I together huddle Listen to the pouring rain Listen to it fall Raining, it's pouring The old man is snoring Went to bed and he bumped his head He couldn't get up in the morning Listen to the pouring rain Listen to it fall And with every drop of rain You know I hear you call Call my name right out loud I can hear above the clouds And I'm here among the puddles You and I together huddle Listen to the pouring rain Listen to it fall Listen to the pouring rain Listen to it fall Listen to the pouring rain Listen to it fall Listen to it fall Listen to the pouring rain Listen to it pour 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 Hello friends I am only here by proxy Mr. S. Mukherjee was supposed to be here and since he has not come let me inflict myself on you I have been asked to introduce Mr. Tariq I don't know why I should be asked to introduce Mr. Tariq he is so well known to everybody he is the chairman of the you know, IMPAC and besides that, you know, we know him as a great parliamentarian and at one point in time he was a minister also so I don't think he needs any kind of an introduction in any case I do not want to stand in between you and him since he has to make a speech so I thank you so much Thank you very much Thank you very much पुड़ा साहिब, सभोध मुकरजी, दोस्तों, मेरे लिए ये इनतहाई खुशी का मुकाम है कि सभोध मुकरजी ने मुझे इस अजीम फंक्शन के लिए चीफ गेस्प की हसियत से चुन लिया है ये इस लहाज से भी मेरी खुशकिस्मती है कि मैं सभोध मुकरजी और बियार चोपड़ा को बहुत देर से जानता हूँ ये दोनों हजरात हंदोस्तान की फिल्मी दुनिया के सुतून है और ये इनका करम है कि एक ऐसे आदमी को जिसका इंडस्ट्री से उस लहाज से कोई तालुक नहीं है जो इनका है उसको इस फंक्शन के लिए चीफ केस्ट बना दें प्रोडूसर सुबोध मुकर जी और डिरेक्टर समीर गांगुली को मुबारख बात देने के लिए वहाँ बहुत सी फिल्मी हस्तियां आई थी प्रोडूसर डिरेक्टर देवेंदर गोयल प्रोडूसर जीपी सिपी एक्ट्रिस तनूजा और बहुत से लोग फिल्म सेंटर में रिकॉर्डिस कौशिक मुकेश जी का एक नया गीत रिकॉर्ड करने जा रहे हैं आज इस्टूडियो में लगभग सत्तर असी साजिन्दे औरकेस्ट्रा रिहर्स कर रहे हैं मुकेश जी अकेले बैठे हुए अपना गीत रिहर्स कर रहे हैं सुनी आपने मुकेह जी के आवाज कल्यान जी आनन जी रिकॉर्डिस कोशिक से सलाह मस्विरा कर रही है कि किस साथ को कहां इंपॉर्टेंस देना है शायद मुकेह जी गीत की रिकॉर्डिन के लिए तयार है ये गीत नई फिल्म तीन दर्वाजा का है जिसके प्रोडूसर है मुशीर साहब और रियास साहब गीत की धुन कल्यान जी आनन जी ने बड़ी प्यारी बनाई है लीजिए सुनिए मेरी आरजू है तुन्हे इतना चाहूं के तुम भी ती बातों का घम भूले जाओ